चौदह पंद्रह लिखा है मैंने, पंद्रह सोलह कर दिया, अच्छा चौदह पंद्रह है जी। आपके सामने एक क्वेश्चन है, चौदह और पंद्रह। देखिए मेरे सामने पुराना क्वेश्चन टाइप है, आपके बुक का है, गिरीश आहूजा का, और मेरे पास पुराने टाइम पे नहीं मतलब कि टाइप हुआ पड़ा है तो डेट चेंज नहीं है, कॉन्सेप्ट वही है आपके नई बुक में, क्योंकि अभी चल रहा है इक्कीस बाईस, बाईस तेईस असेसमेंट ईयर चल रहा होगा आपके बुक में, तो उसके अकॉर्डिंग डेट का फ़र्क नहीं पड़ता वैसे भी, हम मेनली टाइम। तो सबसे पहले हमने क्या करा, क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है। हमने क्या करा, जिन बच्चों ने करा होगा ना वो इस क्वेश्चन की इंपॉर्टेंस को समझेंगे। तो मैंने क्या करा, एक पूरा साल ले लिया। इस साल में सबसे पहले हम ये चेक करेंगे कि कितने पार्ट में इसके साथ वेरिएशन हुआ है, कितनी बार ये नोएडा चले गया, कितनी बार घर में रह लिया, कितनी बार सैलरी बढ़ गया, कितनी बार डीए बढ़ गया, कितनी बार एचआरए चेंज हो गया, कितनी बार रेंट पेंट चेंज हो गया, हर चीज़ को देखेंगे। तो एक एक करके पढ़ते जाते हैं और एक एक करके करते जाएँगे। सर क्या कहता है, कहता है R is a employed with X Y limited, ठीक है, the basic salary five thousand per month, okay, he also entire dearness allowance it hundred percent basic salary, fifty percent being including for the part of terms employment. तो सर हमारा इस क्वेश्चन में कहने का मतलब है कि पाँच हजार रुपये मेरा क्या है, मैं यहाँ लिख देता हूँ। क्वेश्चन कहता है कि मेरा बेसिक सैलरी ना, बेसिक सैलरी मेरा पाँच हजार है और जो मेरा डीए है वो हंड्रेड परसेंट है, तो डीए भी कितना हो जाएगा पता है। और इसमें से कहता है रिटायरमेंट बेनिफिट वाला जो है ना, रिटायरमेंट बेनिफिट वाला वो कितने परसेंट है सर? तो अगर मैं आपसे पूछूँ सैलरी तो पाँच हजार और एसआरबी जो कि मैंने बताया कि एसआरबी का मतलब है सैलरी फॉर रिटायरमेंट बेनिफिट, उसके लिए यानी for the purpose of HRA calculation के लिए सैलरी में हम बेसिक लेते हैं प्लस में क्या लेते हैं डीए, लेकिन डीए भी कौन सा कंसीडर करते हैं, रिटायरमेंट बेनिफिट वाला, और साथ के साथ इसमें fix percentage commission if any है तो। तो उसके लिए देखा जाए तो पर मंथ का बन रहा है पिछहत्तर सौ रुपये करीब, ठीक है ना। आगे कहता है the company give him HRA तीन हजार रुपये per month which was increase thirty five hundred एक से तारीख से। तो कहता है सर इसको हम एचआरए दे रहे थे, कितने एचआरए दे रहे थे सर इसको, तीन हजार, लेकिन तीन हजार पर मंथ का जब हमने इसको एचआरए दिया, कंपनी ने इसका एचआरए बढ़ा दिया। कब बढ़ाया सर, एक एक दो हजार, पहला फैक्टर यहां पे चेंज आया।
पहला फैक्टर यहाँ चेंज, यानी सर अगर हम बात करें इस पॉइंट की तो देखा जाए यहाँ से लेकर के यहाँ तक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक अगर मैं आपसे पूछूँ कि बताओ इसका एचआरए क्या है, तो आप बोलोगे सर एचआरए है तीन हजार। एचआरए क्या है सर? तीन हजार। इसके बाद क्या हुआ सर? इसके बाद इसका एचआरए बदल गया, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक की बात करी जाए तो इसके एचआरए में चेंजेस आ गया। क्या चेंजेस आया? कितने हो गए इसके एचआरए यहाँ से यहाँ तक जाते जाते? थर्टी फाइव हंड्रेड है ना। तो यहाँ से यहाँ तक एचआरए सर इसका थर्टी फाइव हंड्रेड। विजुअल होगा, क्लियर दिख रहा है आपको? पहले तो ये देखा, जहाँ तक हम पढ़ लिया हमने वहाँ तक करा कि सर पहले नाइन मंथ में इसके तीन हज़ार एच आर ए मिल रहे थे, नौ महीने के बाद इसका एच आर ए बढ़ के पैंतीस सौ हो गया। तो सर इसको दो टुकड़ों में बांट देना चाहिए करने के लिए। अभी और भी फैक्टर देखते हैं। कहता है ही ऑल्सो गॉट इंक्रीमेंट पाँच सौ रुपए basic pay with effect from एक फरवरी 2015। सर एक फरवरी 2015 यानी कुछ दिनों के बाद ठीक एक और चेंजेस आ गया एचआरए में, एचआरए नहीं इसका बेसिक सैलरी में। तो यहाँ से लेके अगर मैं बात करूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक इसका सैलरी है बेसिक पाँच हजार बेसिक सैलरी, और इसके बाद जो ये वाला हमारा टाइम आया इसका बदलाव का, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक में इसका सैलरी हो चुका है बेसिक। तो देखो एचआरए तीन हिस्से में बट गए, एक आपको ये हिस्सा कट नजर आ रहा होगा, एक इतने टाइम के लिए एचआरए बट गया और एक इतने टाइम के, तो तीन पार्ट में अभी डिवाइड हो चुका है। ठीक है, आगे चलते हैं। अप्रैल टू मई 2014, यानी अप्रैल से लेके मई तक 2014 तक हुआ क्या? अप्रैल से मई 2014 कहता है ये निल एज ही स्टे, जो रेंट पेड की बात कर रहा है यहाँ पे शायद, हाँ यहाँ लिखा है rent paid by him during the previous year. कहता है अप्रैल से मई तक भैया मैंने किराया ही नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? क्योंकि स्टे कर रहा था विद पेरेंट्स। तो सर अप्रैल कब से? अप्रैल से मई, तो अप्रैल से मई यानी फिर एक बदलाव आया यहाँ पे।
यहां तक क्या बदलाव आया सर? यहां तक चेंजेस आया कि वो रेंट की बात कर रहा है अब, तो यहां से यहां तक रेंट जो है, रेंट है जीरो। यहां से यहां तक रेंट कितना है हमारा, क्योंकि रह रहा है पेरेंट्स के साथ। आगे की कहानी में क्या कहता है, यानी अब ध्यान से देखो कितने पार्ट में बट गया ये, कितने पार्ट में बट गया, लगाओ दिमाग सर। एक पार्ट यहां टूट गया, एक पार्ट ये टूट गया, एक ये, यानी चार हिस्सों में तो कैलकुलेशन जा चुका है। आगे कहता है ये जून से लेके अक्टूबर तक तीन हजार per month for an accommodation in Ghaziabad that is a UP. कौन सा जगह है हमारा? तो यानी सर ये कहां से कहां तक आ गया, मई तक। यहां से बोला था ना मई तक, तो मई का मतलब पूरा ही मई मान लेता हूं मैं, इकतीस पांच दो हजार चौदह, इकतीस पांच दो हजार चौदह ये रहा सर, इकतीस पांच दो हजार चौदह। ध्यान दीजिए, यानी इसके बाद ये गाजियाबाद में रह रहा था सर। अगर हम बोले तो कहां से कहां तक, जून से अक्टूबर, तो सर जून, मई के बाद जून स्टार्ट होगा, तो यहां से यहां के बाद यहां से लेके यहां तक मान लेते हैं, एक कट यहां लगा देते हैं सर। ये रह रहा था गाजियाबाद में, जहां पे इसने रेंट पेड किया है सर, और रेंट पेड कितना किया है इसने, तीन हजार रुपये रेंट पेड किया है। हालांकि मैं यहाँ थोड़ा सा डेट चेंज कर देता हूँ, कुछ बच्चों को हो सकता है सर डेट में दिक्कत, तो डेट चेंज कर देते हैं। ये है हमारा कब से कब, जून से, जून से लेके कब तक, अक्टूबर, यानी इकतीस दस दो हजार चौदह। सबको पहले लाइन में डाल देते हैं सो that अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। यानी सर अब कितने पार्ट में बट गया, वन टू थ्री फोर, तो हमें पांचों जगह को अलग-अलग लेके चलना होगा, क्योंकि जितने फैक्टर में टूटते जाएंगे उतने फैक्टर में इसे बदलेंगे। सबसे आसान तरीका यही है इसका, और दूसरा कोई भी नहीं है। चलिए आगे देखिए सर, कहता है नवंबर से स्टार्ट किया मार्च तक चार हजार का किराया देना देने लगा ये, और अकोमोडेशन कंप्यूट कहां पे कर रहा है ये, दिल्ली में। तो सर यहां के बाद अगर मैं बात करूं, यहां के बाद यानी जैसे ही ये दस खत्म हुआ कुछ यहां पे, मैं यहां से लेके यहां तक की बात करूंगा। अब ये है मेरा रेंट, और यहां रेंट मेरा हो चुका है चार हजार सर। और ये कब से है सर, नवंबर से मार्च, नवंबर से मार्च चार हज़ार और दिल्ली भी आ गया, यानी एक यहाँ पे भी चेंजेस आ गया सर, है कि नहीं। अब इस चेंजेस को मैं इतना बिग चेंजेस नहीं मान रहा क्योंकि इसके बीच में ऑलरेडी बहुत सारे चेंजेस है, ठीक है। पहले तो आप ये देख लो, मैं चेंजेस की बात करूँ तो मैं यहाँ पे सबसे पहले एक आपको बता दूँ कि कहाँ से कहाँ सैलरी तोड़ के चलेंगे। पहले हम लेंगे अप्रैल से मई, अप्रैल टू मई का हिसाब लगाएँगे। पहले जो हम लेंगे ना वो लेंगे अप्रैल टू मई, फिर उसके बाद मई के बाद जून स्टार्ट हो जाएगा, जून से चलते गए चलते गए चलते गए चलते गए अक्टूबर, तो जून से लेंगे हम कहाँ तक का, अक्टूबर तक का अलग। अक्टूबर के बाद चलते गए चलते गए चलते गए, क्या आया, जनवरी, तो जैन से लेंगे हम, नहीं सॉरी हाँ अक्टूबर नहीं नवंबर से आएगा, नवंबर टू जैन आ गया। इसके बाद जैसे जैन में गए चलते गए चलते गए चलते गए, ये तारीख क्या था, ये कौन सा तारीख था, ये लिखना भूल गया मैं, one two two thousand fifteen, one two two thousand fifteen यानी फेब। इसका मतलब सर ये अकेला फेब आ गया, कहां से चले हम, जैन, तो जैन से कहां तक गए, ये दिसंबर आना चाहिए, ये दिसंबर आना चाहिए ना। ये मुझे बताइए नवंबर, नवंबर से कब चेंजेस हुआ, ये दिसंबर होगा, नवंबर से दिसंबर। मैं दोबारा बता देता हूं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। सबसे पहला फैक्टर यहां बदला, अप्रैल से मई, दिख रहा है आपको, अप्रैल से मई के बाद, मई के बाद सीधा फैक्टर चेंज हुआ, आपने बताया सर मई से अक्टूबर, ठीक है, अक्टूबर के बाद नवंबर में चेंज आया और फिर जनवरी में चेंज आ गया, तो हमारा नवंबर से दिसंबर ही रहेगा ना, क्योंकि जनवरी में तो बदल गया। अब आ जाएगा जनवरी से जैसे बदला फिर फरवरी में बदल गया, तो फरवरी तो स्टार्टिंग से बदल गया, तो यहां सिर्फ क्या आएगा, जैन टू, क्योंकि यहां पे एक जनवरी को बदला, फिर फरवरी कब बदला था हमारा, फेब में कब बदला, और जैन टू जैन कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारा चलेगा फेब टू, सर कितने फैक्टर हो गए, एक दो तीन चार पांच जगह चेंज हो गए, इसको पांच पार्ट में तोड़ देंगे और पांचों पार्ट को तोड़ के हम अच्छे से ध्यान से करेंगे इसको, ठीक है ना, तब जाके कहीं आपका ये सॉल्यूशन अच्छे से बन पाएगा। तो चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, नेक्स्ट पेज पे चलें या इसी पेज पे करें, इसी पे कर लेते हैं, थोड़ा आपको विजुअल सही रहेगा।
यार नेक्स्ट पे चल ले। अगर हम इस पे करते हैं तो मुझे स्पेस कम पड़ जाएगा, कोई बात नहीं, मैनेज कर लेंगे। चलिए पहले तो क्वेश्चन हर किसी को पता चला कहाँ से कहाँ हमने चेंज किया, ये हर किसी को क्लियर है कि सर पहला फैक्टर ये चेंजेस आया, दूसरा फैक्टर फिर ये चेंजेस आ गया, तीसरा फैक्टर मतलब ये वाला खत्म हो गया, यहाँ से यहाँ चेंजेस, चौथा फैक्टर जैन और फैब में तो हो ही गया, तो जैन जैन में रहा, फिर ये रह गया हमारा। तो हम फटाफट से एक काम करते हैं, क्यों ना हम पाँच कॉलम क्रिएट कर लें करने के लिए, पाँच कॉलम क्रिएट कर लेते हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच। ठीक है, पहले वाला जो कॉलम होगा, हाँ नवंबर से, क्यों फरवरी में जनवरी में चेंजेस नहीं है। चलिए पहला चेंज है सर अप्रैल टू मई, हमारा एक्चुअल रिसीव, और अप्रैल टू मई क्या कर रहा है, ये अपने पेरेंट्स के साथ स्टे करता है। जहाँ पे मैंने लिखा कि रेंट क्या दे रहा है, जीरो, तो अप्रैल टू मई एक्चुअल रिसीव क्या रहेगा सर, एक्चुअल रिसीव है हमारा, यहाँ पे रेंट एचआरए चल रहा था हमारा कितने रुपए महीने का एचआरए, तीन हजार रुपए का एचआरए चल रहा था, तो तीन हजार तो अप्रैल और मई दो महीने का, तो सर तीन हजार इंटू में दो, अब आ जाएगा हमारा सर, मैंने पहले ही कहा था कि जब कभी भी वो अपने पेरेंट्स के साथ स्टे करेगा तो उस पार्ट के लिए एग्जेम्पशन उसे नहीं मिलेगा। अगर मैं बोलूं रेंट पेड, फॉर्मूला क्या हमने जो रूल है क्या है, rent paid minus ten percent S R B, सर रेंट पेड जीरो है और जीरो में से एनी अमाउंट आ जाएगा, माइनस करोगे तो नेगेटिव में ही आएगा, तो अल्टीमेटली ये तो जीरो ही रह जाएगा हमारा, नेगेटिव में जीरो। तो यहाँ वाले पार्ट में तो एग्जेम्पशन मिलेगा नहीं उसको, पहले तो ये समझो। हमें एग्जेम्पशन अमाउंट निकालना है, फिर टोटल एचआरए निकाल लेंगे और टोटल एचआरए में से एग्जेम्पशन को हम हटा देंगे। आगे देखें सर, अगला फैक्टर क्या था, जून से अक्टूबर, June to October. Sir actual receive बता दीजिए जून से अक्टूबर तक। सर यहाँ पे हमारा जून से लेके चला अक्टूबर तक, यहाँ तक हमारा रेंट तीन हजार था, लेकिन एचआरए भी तीन हजार ही है, तो एक्चुअल रिसीव क्या हो जाएगा सर, तीन हजार इंटू जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, कितने महीने, कोई दिक्कत। अब sir rent paid, rent paid और माइनस कर देते हैं टेन परसेंट एस आर बी, मैं नीचे कर दूंगा थोड़ा। सर रेंट पेड क्या होता है, एस आर बी का मतलब है sir basic salary plus DA for retirement benefit, जबकि रिटायर और कमीशन वाला पॉइंट तो है ही नहीं क्वेश्चन में। बेसिक सैलरी देखा जाए तो हमारा इंक्रीमेंट लगा था कब सैलरी में सर, हमारा सैलरी पाँच हजार ही चल रहा है, इंक्रीमेंट तो इसके बाद लगा था, ठीक है ना, अक्टूबर के बाद हमारा इंक्रीमेंट, तो पाँच हजार सैलरी चल रहा है सर, तो पाँच हजार गुणा में अगर हम देखें तो कितने महीने सर, ये मंथ में लिख देता हूं, तो पाँच हजार इंटू में पाँच पच्चीस हजार, और प्लस डीए इसका फिफ्टी पर हंड्रेड परसेंट डीए उसका फिफ्टी परसेंट, तो बारह पाँच सौ, मैंने डायरेक्ट कर दिया, समझ में आया ये पहले बताऊं। कहता है सर डीए ना हंड्रेड परसेंट बेसिक का है, तो बेसिक कितना बन रहा था पच्चीस, तो हंड्रेड परसेंट कितना होगा सर, ये भी ऑल्सो पच्चीस होगा, लेकिन बोलता है रिटायरमेंट बेनिफिट वाला बनेगा पचास परसेंट डीए का, तो कितना बन गया हमारा साढ़े बारह। समझ में आया सबको, ये क्लियर है? तो सर यहाँ पे आ जाएगा सैंतीस हजार, सैंतीस हजार पाँच सौ, सैंतीस हजार पाँच सौ। देखिए पहले सैंतीस हजार पाँच सौ, तो सर रेंट पेड कितना है सर, इन ड्यूरेशन में रेंट इसने तीन हजार ही पेड किया है, तो तीन हजार से पाँच से मल्टीप्लाई करोगे, मैं सारा डिटेल इसलिए लिख रहा हूं ताकि आपको पता चले। माइनस में टेन परसेंट इसका, तो सैंतीस पचास, तो क्या आएगा सर, पंद्रह हजार में से आप सैंतीस पचास माइनस करिए, बारह हजार, ग्यारह, ग्यारह दो सौ पचास, क्या आ गया? ग्यारह हजार दो सौ पचास। अब कहना है कि सर कहाँ रह रहा है ये, चेक करो। तो सर ये जो रह रहा है ना, रेंट पेड कर रहा है, वो यहाँ से यहाँ तक का रेंट है, तो यहाँ पे तो गाजियाबाद में था, यहाँ पे कहाँ था वो? गाजियाबाद में, तो फोर्टी परसेंट लेंगे। तो सर फोर्टी परसेंट ऑफ what, सैंतीस हजार पाँच सौ, तो सैंतीस पाँच सौ का फोर्टी परसेंट दैट इज पंद्रह हजार। तो सर एग्जेम्पशन जो मिलेगा वो क्या मिलेगा सर यहाँ पे एग्जेम्पशन? ये लोअर मैं, ठीक है। अगला टाइम लाइन आएगा कौन सा? नवंबर से दिसंबर, नवंबर टू, जो कि बनते हैं कितने महीने? दो महीने। सर दो महीने बनते हैं तो लिख लेते हैं। एक्चुअल रिसीव क्या है? अब नवंबर में चेक करो सर, एचआरए का इंक्रीमेंट जनवरी में लगा था तो तीन हजार ही है, तो दो महीने का मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं यहाँ पे छह हजार, ठीक है, मैं अलग अलग नहीं लिख रहा, डायरेक्ट मैंने कितना लिख दिया, समझ में आई बात आपको? इसमें फिर हमारा वही कहानी में बार बार नहीं लिख रहा, rent paid minus ten percent S R B. तो सर यहां से यहां तक में रेंट कितना दे रहा था ये? चार हजार, क्योंकि यहां पे कट लगेगा तो चार हजार, तो चार हजार रेंट पेड इंटू में दो, मैं वैसे लिख देता हूं चार हजार इंटू में दो, आप समझना बात को, माइनस टेन परसेंट, तो एसआरबी यहां निकालना पड़ेगा। बेसिक दो महीने का, सर यहां सैलरी कितना है यहां से यहां तक, सिर्फ सैलरी कितना है फैक्टर में, सैलरी बढ़ा नहीं है अभी पांच ही हजार है, तो दस हजार, और डीए कितना हो जाएगा हंड्रेड परसेंट दस और उसका फिफ्टी यानी पांच, तो अल्टीमेटली आ गया हमारा पंद्रह हजार का हो जाएगा हमारा पंद्रह सौ। तो इसको सॉल्व करेंगे हम, आठ हजार माइनस पंद्रह सौ तो पैंसठ सौ आ गया सर। तीसरा ये रह कहाँ रहा है अब? अब दिल्ली में आ गया तो फिफ्टी परसेंट आ जाएगा सर, फिफ्टी परसेंट किसका? पंद्रह हजार का, जो कि सेवेंटी फाइव हंड्रेड आ गया सर। यहां पे अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ कौन सा, समझ रहे हो, पहले वाले में कोई एग्जाम्पशन नहीं, अभी तक ये एग्जाम्पशन मिल चुका है। तीसरे कैटेगरी में आएंगे जैन से जैन, जैन टू जैन, यानी एक ही महीने का था सर। सर जैन के मंथ में सबसे पहले एक्चुअल रिसीव एक्चुअल रिसीव जैन के मंथ में, तो सर जैन और फैब में चेंज हुआ तो जैन में इसका एचआरए देखा जाए तो पैंतीस सौ हो गया था इसका, और निकालना एक महीने का है तो पैंतीस सौ। रेंट पेड चार हजार दे रहा है, दिल्ली में रह रहा है तो एक ही महीने का है चार हजार, माइनस सैलरी एसआरबी देखते हैं हम कब से कब तक काउंट किया हमने, जैन से जैन, और सैलरी का इंक्रीमेंट कब लगाया सर, सैलरी का इंक्रीमेंट लगाया फैब से, ये देखो मैंने बना रखा है फैब से, तो जैन में अगेन इसका सैलरी पांच हजार ही रहा है और प्लस में पच्चीस सौ रुपये डीए हो गया होगा, तो seventy five hundred that is a seven fifty, तो सर चार हजार में से माइनस सेवन फिफ्टी तो बत्तीस सौ पचास, और क्योंकि दिल्ली में है तो फिफ्टी परसेंट सेवेंटी फाइव हंड्रेड का, fifty percent of seven five double zero का दैट इज सैंतीस सौ पचास, क्या मिलेगा एग्जम्पशन? बत्तीस सौ पचास। क्लियर, कोई दिक्कत? चलिए सर अगले में चलते हैं। अब अगला रह गया हमारा कहां से कहां तक, फैब से काउंट भी कर लेना, Feb to March, one month या टू, फैब भी पूरा और मार्च भी पूरा, तो कितने महीने हो गए, टू मंथ। थोड़ा मैं इसको इधर कर देता हूं सर। एक्चुअल रिसीव, अब यहाँ पे एक्चुअल रिसीव अगेन इसका एच आर ए चार हजार, एच आर ए पैंतीस सौ चल रहा है, तो पैंतीस सौ के हिसाब से देखा जाए तो सात हजार। अब रेंट पेड की बात करें सर, चार हजार ही रेंट पेड कर रहा है, दो महीने का है तो आठ हजार। सैलरी की बात करें तो जनवरी से फरवरी में इसका पचपन सौ सैलरी हो चुका है, दैट इज आपका सैलरी हो जाएगा पचपन सौ इंटू में टू प्लस आपका ग्यारह हजार का, तो ये आ जाएगा पचपन सौ रुपए। कुछ बच्चों के एसआर भी समझ में नहीं आ सकता, मैं दोबारा बता दूंगा। प्लस पचपन सौ, सोलह हजार, लेकिन जिसने ध्यान से देखा उसको समझ में आएगा। तो सोलह सौ पचास, ये थोड़ा सा अमाउंट गड़बड़ हो गया, सोलह सौ पचास सर, आठ हजार माइनस सोलह सौ पचास, तिरसठ पचास। सर फिफ्टी परसेंट आएगा यहाँ पे सैलरी का, फिफ्टी परसेंट तो क्या आ जाएगा, सोलह पाँच सौ divided by two, eight two five zero. तो नाउ विच लोअर क्या है, ठीक है। अब हमें यहां देखिए, यहीं करूंगा मैं।
एचआरए जो टोटल मिला था सर, टोटल एचआरए जो इसको मिला था ना नाइन मंथ तक तो इसको मिले थे तीन हजार, तीन हजार इंटू में नाइन प्लस थ्री मंथ जैन से इसको जो मिलना चालू, नहीं नाइन मंथ तक नहीं मिला था इसे, हाँ ठीक है, जैन से मार्च तक मिले थे इसे, दैट इज अगर मैं बात करूँ और पैंतीस सौ इंटू तीस दस हजार, तो ते नहीं क्या कर दिया, इकतीस हजार, पहले यहाँ तक देखिए या नेक्स्ट पेज पे लेके चलूं, नेक्स्ट पेज टोटल मैं यहाँ पे, चलो इसको नेक्स्ट पेज पे ले जाते हैं। बुक में आंसर क्या दे रखा था, पूछा क्या था, मैं उसी के हिसाब से निकाल दूँगा फिर। बुक में क्या पूछा था, ग्रॉस टोटल सैलरी। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, यहाँ जगह नहीं है, क्या करेंगे जबरदस्ती करवा करवा के। चलिए सैलरी निकालने को बोला गया है, सैलरी निकाल के दिखाते हैं इनको। जैसे सीखा है वही basic salary. Sir basic salary में आप ध्यान से देखिए, यहाँ से लेके यहाँ तक जो सैलरी था वो पाँच हजार, यानी सर एक फरवरी से बढ़ा था तो दस महीने तक इसकी सैलरी है पाँच हजार, बाकी के दो महीने हैं पचपन सौ। यही कहानी है ना, पहले ये बात हाँ या ना में बताओ, हाँ या ना में बताओ। ग्यारह दो सौ पचास, पता नहीं ग्यारह दो सौ पचास क्या निकाल लिया बच्चों ने, दिया ग्यारह दो सौ पचास और तरुण ग्यारह दो सौ पचास क्या निकाला है मेरे समझ में नहीं आया। मैंने कुछ लिखा है यहाँ डिजिट क्या ग्यारह दो सौ पचास, अच्छा ये बताया होगा इन्होंने, ठीक है ठीक है ठीक है। तो सर दस महीने तक, यानी मैं लिखने जा रहा हूँ बेसिक सैलरी पाँच हजार रहेंगे सर मेरे दस महीने तक, उसके बाद पचपन सौ रहेंगे हमारे दो महीने तक। इस दोनों को सॉल्व करा जाए तो पचास कितने सर, कहता है डीए जो होगा हंड्रेड परसेंट होगा, पूरा ही होगा डीए। इसके बाद क्या है हमारा? H R A. Sir H R A भी तोड़ तोड़ के मिला था कुछ। हाँ इकतीस पाँच सौ मैं लिख बता दूं, समझा देता हूं ना। देखिए यहां से ध्यान दीजिएगा, ये वाला जो मैंने लाइन ड्रॉ किया है, ये वाला, ये सारा का सारा तीन हजार चल रहा है एच आर ए, यहां तक तीन हजार था, यानी जनवरी, एक जनवरी से एच आर ए में बदलाव हो गया। तो नौ महीने तक एच आर ए कितना था हमारा? तीन हजार, और नौ महीने के बाद बाकी के तीन महीने पैंतीस सौ रहा। तो एच आर ए को अगर मैं यहां पे लिखूं, एच आर ए को अगर लिखूं तो सर तीन हजार रहेगा हमारा। सर तीन हजार रखो आप, कितने महीने? नौ, प्लस पैंतीस सौ रुपये रखो आप तीन महीने। इसको अगर हम सॉल्व करें तो सैंतीस हजार अड़तीस पाँच सौ आ रहा है, इक्कीस और दस पाँच सौ, सैंतीस पाँच सौ ही तो आ रहा है। माइनस कर देंगे एग्जेम्प्ट, हाँ जी यही करते हैं ना, लेस कर देते हैं एग्जेम्प्ट। सर एग्जेम्प्ट कितना होगा? टोटल एग्जेम्पशन काउंट कर लेते हैं पीछे से। सर एक ये ग्यारह दो सौ पचास, एक ग्यारह, आराम आराम से करेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। ग्यारह दो सौ पचास जिस पे रेड रेड मार्क किया वही मैं उठा रहा हूं, देखो। इसके बाद सर इधर तो था नहीं ग्यारह, इधर छह हजार प्लस, और भैया दो हो गए, तीसरा बत्तीस पचास प्लस तिरसठ सौ पचास, सिक्स थ्री फाइव जीरो, छब्बीस। आपने बताया सर इसको सॉल्व करिए और आपको जो रिजल्ट मिलेगा वो मिलेगा सर छब्बीस हजार आठ सौ पचास का। और ये छब्बीस आठ सौ पचास एग्जेम्पशन है, दैट इज क्या बचेगा? क्या दस हजार, और तो कुछ था नहीं सर। टोटल करते हैं इकसठ हजार, इकसठ हजार, दस छः सौ पचास, ये आ गया एक बत्तीस, एक बत्तीस छह सौ पचास। क्या है यहाँ पे? अब मैं ये पूरा दिखा दूं आपको। हाँ नहीं, मैं पूरा दिखा देता हूं क्या था, आंसर भी चेक कर लेता ना क्या था। क्वेश्चन दिखाऊंगा तो बहुत छोटा हो जाएगा, कोई बात नहीं। चलिए आपके सामने आंसर आ गया है, आपकी किताब में भी। हाँ नहीं कुछ था ही नहीं, पूरा क्वेश्चन पढ़ दिया मैंने। इसमें बोला गया है आपका नीचे दे दिया है इसने आंसर एक लाख बत्तीस हजार जीटीएस, टैक्सेबल सैलरी भी नहीं पूछा, यानी ग्रॉस टोटल सैलरी। आपकी किताब में जाइए, किताब में भी यही आंसर है, तो और हमारा भी आंसर आ गया। तो देख रहे हैं क्वेश्चन को पहले सिर्फ और सिर्फ पढ़ के जवाब दे देना। इसके अंदर मैंने कहा था चैलेंजिंग क्वेश्चन है, तो मैंने कहा था फैक्टर। अब आपको समझ में आ रहा होगा what is the factor changes in HRA, कि कोई चेंजेस आएगा हमारा वो एचआरए कैलकुलेशन के लिए टूट जाएगा उस जगह से। हमने सबसे पहले जो किया था सर, सबसे पहले हमने एचआरए के बड़े साधारण साधारण से क्वेश्चन देखे। पहले तो ये बेसिक देख लिया था, एक क्वेश्चन ये देखा था जिसमें सिंपल सा था, मल्टीप्लाई किया और आंसर आ गया। इसके बाद एक और क्वेश्चन मैंने किया था जिसमें शायद दो चेंजेस थे, इसको भी देखो मैंने दो पार्ट में बांट दिया था, इधर का कैलकुलेशन अलग और दूसरे साइड का, तब जाके आया था। अब तीन चेंजेस वाले भी थे, मैंने डायरेक्टली कितने चेंजेस वाले कर लिए हमने चेक करते हैं, एक दो तीन चार पांच वाले कर लिए। तो जब आप पांच वाले कर लेते हो तो तीन वाले और चार वाले तो आपके लिए क्या हो जाएंगे, इजी हो जाएंगे, वो भी हो जाएंगे ना। तो आपको सारी बातों का ध्यान रखना होता है, इससे टफ क्वेश्चन एचआरए पे नहीं आ सकता। लेकिन हाँ अलग से ये क्वेश्चन आएगा ना तो डायरेक्ट दस नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा एग्जाम में, सिर्फ और सिर्फ देखो आंसर कितना सा है बस। और वो जो अभी कर रहे थे ना इतनी देर से मैंने, तो वो that is a working note, वो क्या था हमारा वर्किंग नोट था। ठीक है, बताइए किसी बच्चे का डाउट? हाँ जी, कुछ बच्चे कह रहे हैं टैक्सेबल सैलरी बयासी छः सौ पचास कैसे है, एक मिनट माइनस पचास हजार कर दीजिए तो बयासी छः सौ पचास ठीक है सक्षम आपका तो। हाँ बताइए। बिल्कुल बच्चे कह रहे हैं कि सर टैक्सेबल सैलरी होता तो ये है ग्रॉस, ग्रॉस प्रॉफिट कहाँ से आ गया, अभी भी ट्रेडिंग अकाउंट घूम रहा है।
माइनस अगर पूछता तो सिक्सटीन वन ए का डिडक्शन, स्टैंडर्ड डिडक्शन, और दैट इज आ जाता हमारा एटी टू सिक्स टैक्सेबल सैलरी, और ये लिख देते हैं पर्टिकुलर। हाँ है नहीं तो जबरदस्ती नहीं लिखना, नहीं है नहीं है। बच्चे कह रहे हैं सर फेब टू मार्च वाली कैलकुलेशन दिखाते हैं अभी। हाँ जी वर्किंग नोट पे आ गए ये लो, एक मिनट रुकिए।